पॉट पॉणिंग लास नर्सरी बच्चों पिछा है आपका हिंदी कवीता का हिंदी राइम्स का तो चलें आप भी अपनी राइम्स पुक सिंग ए सॉंग खोल लीजिया देखें इसमें आज आप खोलेंगे पेज नमबर 21 यहां पेज नमबर 21 और देखिए आज की कवीता है अपकी मा अपये आप मा को किन कीन सफ़ें से पुकारते हैं बोलते हैं जैसे बोलते हुए यहिंम्मा व कर्मी इन सबішस्भी सब्सभी तो चलेंब आज हम पढ़ते हैं हें की हिनी का वीता मां आप मेरेवे साथ वे धाल की जिससे आपको इकविता अच्छे से लर्न हो जाए, याद हो जाए, तो देखे बच्चों रूठ नहीं तुम सकती मा सदा प्यार करती तुम मा रोज सिखाकर अच्छी बाते खुजी नहीं भरती तुम मा खुजी नहीं भरती तुम मा रूठ नहीं तुम सकती मा सदा प्यार करती तुम मा रोज सिखाकर अच्छी बातें खुजी नहीं भरती तुम मा तो यहाँ बच्चा अपनी ममा को क्या बोल रहा है तुम उससे रूठ नहीं सकती मामा ऐसे गुस्ता नहीं होती ना बच्चों से फिर सदा प्यार करती तुम मा मा हमेसा अपने बच्चों को प्यार करती है रोज सिखा कर अच्छी बाते और रोज क्या करती है अच्छी बाते सिखाती है ना आप सभी को और फिर बच्चा बोड़ा, खुसी नहीं भरती तुम मा, और बच्चों के जीवन में क्या है, मा हर दिन अच्छी बाते सिखा कर उनके जीवन में क्या भरती है, खुसी भरती है ना, तो चलिए एक बार फिर से पढ़ते हैं, आज की कविता, मा, रूठ नहीं तुम सकती, मा, सदा प्यार करती तुम मा, रोज सिखा कर अच्छी बातें, खुसी नहीं भरती तुम मा, रूठ नहीं तुम सकती, मा, सदा प्यार करती तुम मा, रोज सिखा कर अच्छी बातें, खुसी नहीं भरती तुम मा, तो इस तरह आप भी ये कविता सुनकर दोराईए बच्चों, जिससे आपको इकवीता अच्छे से याद हो जाए तो चलिए आज आप हिंदी की कवीता मा याद कर लीजिए ओके बच्चों तैंक यू